Hello guys, welcome back to my channel make tasty everyday. आज मैं आपको पोहा बनाना सिखाऊँगी। तो यहाँ मैंने पोहे को धो के रख लिया है स्टेनर में ताकि इसका पानी निकल जाए। मैंने इसे स्टेनर में ही धोया है और ऐसे रख दिया है। इसे भिगोए ना, वरना आपके पोहे खिले खिले नहीं बनेंगे। यहाँ मैंने प्याज काट लिया, हरी मिर्च, जीरा, चीनी और राई के दाने, हरी धनिया भी मैंने कट कर ली है। यहाँ मूँगफली है जिन्हें मैं रोस्ट कर रही हूँ। और मसाले में हम बस हल्दी डालेंगे और कोई मसाला नहीं पड़ेगा। हल्दी, नमक और नींबू, ये मैंने तीन चीज़ें रख ली हैं। तो अब चलते हैं पोहा बनाने की रेसिपी की तरफ। तो ये हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। सबसे पहले हम पैन चढ़ाएंगे, पैन में ऑयल डालेंगे। ये वही पैन है जिसमें मैंने मूंगफली रोस्ट की थी। तो अब जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा तो सबसे पहले हम इसमें जीरा डालेंगे। तो यहाँ मैंने जीरा डाल दिया है। अब जैसे ही जीरा हल्का सा क्रैक हो जाएगा तो हम इसमें राई के दाने डालेंगे। इसे क्रैक होने में 10 से 15 सेकंड लगेंगे। तो मैंने राई डाल दी है। जैसे ही राई हल्की क्रैक हो जाएगी, वाइट वाइट हो जाएगी, तो हम इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी टोटली ऑप्शनल है, आपको अगर अच्छी लगती है तो आप डालें, नहीं अच्छी लगती है तो नहीं डालें। ये चीनी आधा चम्मच है। जैसे ही हमारी चीनी हल्की सी गलनी शुरू हो जाएगी तो हम इसमें अपना प्याज और हरी मिर्च डाल देंगे। ये सब कुछ डालने के बाद आपको 10 से 15 सेकंड तक का पॉज लेना है बीच बीच में। तो यहाँ हमारा ये हो चुका है। हम डालेंगे प्याज और कटी हुई हरी मिर्च। इन दोनों को हम एक साथ डाल के अब अच्छे से चलाएंगे। हम इन्हें तब तक भूनते रहेंगे जब तक ये हल्की सी गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो लगभग 4 से 5 मिनट बाद ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगी, क्योंकि ये सारा प्रोसेस मैं लो टू मीडियम फ्लेम पे कर रही हूँ, तो थोड़ा टाइम लगता है। तो अभी हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें पोहा डालेंगे जो हमने धो के रखे हुए थे। ध्यान रहे पोहे को भिगोए ना, वरना आपके पोहे खिले खिले बिल्कुल नहीं बनेंगे, ये आपस में चिपक जाएंगे और टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। तो अब हम इन्हें मिक्स कर लेंगे। तो इससे पहले हम इसमें हल्दी डालेंगे और नमक। फिर ये दोनों चीज़ें डाल के हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम इसमें डालेंगे रोस्ट की हुई मूंगफली और कटी हुई हरी धनिया। अब ये दोनों चीज़ें डाल के अच्छे से मिक्स करें। इसे प्रॉपर तरीके से चलाएं चारों साइड से। अब मैं इसमें डालूंगी एक नींबू का रस, जो मैं स्टेनर से छान रही हूँ ताकि इसके बीज पोहे में ना जाएं।
तो ये हमारा हो चुका है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके ढक देंगे और लो फ्लेम पे एक से दो मिनट तक पकाएँगे ताकि सारे फ्लेवर्स अच्छे से एक मिक्स हो जाएँ। तो दूसरी साइड मेरी चाय भी तैयार हो चुकी है। तो हम इसे शाम के नाश्ते में खा रहे हैं चाय के साथ। तो गाइज़ ऐसी अच्छी वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, like, share and subscribe. Thanks for watching, stay connected.